ना चाथिए मंचुरियन बनाने के लिए हम चाहिए एक गड़ाई कड़ाई में दो ग्लास पानी गरम कर लीजे उसमें एक छमच थे आपके टाने ऐविल हore जाती है जो जातИ है तक इससे पांच मिरे तक अच्छी तरह से बोईल कर ली जहीं है किया ताक्यास हो जाये मैं फरिसे अलग बाउल में निकाल लीजिए यह देखी मैंने अलग बाउल में निकाल लिये हैं और भी से अच्छी तरह से थंडा होने दें फिर इसमें से हो सके उतना पानी ड्रेन कर लें ताकि डीप प्राय करते समय इसमें ज्यादा पानी ना रहे कर दो देखें मैं अच्छी तरह से पानी निकाल लिया है इप पिर इसमें लाल मिर्च पौधर लुच app कर दाले जिसी तरह से कौनल टोटिंग करना है और मिक्स करते समय तरह से दबाके मिक्स करना है ऐसे देखिए ये अच्छी तरह से मेख हो चुके हैं पिर एक गडाय में तेल गरम कर ले पर चेक कर ले कि तेल गरम हो चुका है या नहीं तो फिर उसे अच्छी तरद से डीप फ्राइब कर लें डीप फ्राइब करते समय गैस मिडियम हीट पर रखें ताकि वह जले ना और उसे अच्छी तरह से ब्राउन होते तक डीप फ्राइब करें मिडियम हीट पर फ्राइब करने से उसमें अच्छी तरह से क्रण्च आजाता है कि दीरे दीरे ब्राउन हो रहे है अच्छी तरह से ब्राउन हो चुकी है अब इसे अलग बाउल में निकाल ले आज अच्छी तरह से उसे ब्राउन हो आज है फिर उसी कड़ाई में दो चम्मच तेल करम कर लें उसमें डालना है हमें बारिक कटा हुआ प्याज मारी कटी हुई शिम्ला मीर्च मारी कटी हुई लसून मारी कटी हुई अद्रक यसे अच्छी तरह से प्राय कर लें याद रहें इन सबस्यों को जादा पकाई नहीं तो इसमें दो से तीन कटीं हुई हर इमेज ब्लैक पेपर एक टेबल स्पून पिर हमें उसमें सॉसेस डाल लहें दो चम्मज रेड चिली सॉस दो चम्मज सोय सॉस हमें इसमें नमक दानने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आर्रेडी सॉसे में नमक रहता है फिर दो से तीन चमच कॉन फ्लॉर ले इसमें पानी डाले और इसे अच्छी तर से मिक्स कर ले और इसे अच्छी तर से पकने रहे उसमें डाले स्प्रिंग ओनियन पास से साथ में टकी से मिडियम हिट पे पकने ही रहे अच्छी ग्रेवी तयार हो चुकी है फिर उसमें डाले स्प्रिंग स्प्रिंग डालने के बाद हमें इसे जादा पकाना नहीं है इसे अच्छी तर से मिक्स कर लें देखिए अच्छी तर से मिक्स हो चुके है और गास पन कर देशें यह हमारे सुरा चिली मंचुरेन रेड़ी है और इसे एक बावल में सर्व करती चीए यह हमारे स्प्रिंग पर्फ़ यह हमारे से लेखिए झाल झाल